बिटा असलाम अलेकुम इस्टुएंट्स आज हमारे जो टॉपिक है वाँ बच्छे बच्छे सामने देखें कल हमारी जो क्लास हुई थी कल हमने यूनिट तमबर थ्री यानि डायनिक्स के नुमैकल के स्टार्ट के जाज़े और नुमैकल के स्टार्ट करने के बाद पहला ट पहली बता देते कि इतने इंपोर्टन नुमैकल नहीं है लेकिन आज में जो नुमैकल करने जा रहा हूं वो है उसका टॉपिक है मुमेंटम और इंपल्स और मेरी तज्यूर्वी की रोश्नी में या मेरी बात अगर आप माने तो या मुझे जो लगता है वो यह लगता है क कि इस साल बूर्ड के पेपर में जो नुमैकल आएगा जिस टॉपिक में से वो मुमेंटम और इंपल्स ही होगा और इंतिहाई इंपॉर्टन टॉपिक है इंतिहाई इंपॉर्टन पोश्चन है नुमैकल वाइस तब जो के सबसे पहले दो तीन बाते मैं क्लियर करना चाहत हो पहली बात यह कि मुमेंटम और इंपल्स के लिए सबसे पहली बात आप तवाम बच्चे को बता होगा पी इस इल्टू होता है एंवी यह तो पहला फामला है यह तो वह फामला है जो मैंटर ग्लास से तुम्हों पढ़ते वे आ रहे हो कोई मुश्किल नहीं होगी इसमे पहला फामला आगिया दूसरे फामले में क्या आता है एक आपको याद होगा law of conservation of momentum में फामला निकलता है M1 U1 प्लस M2 U2 is equal to M1 B1 प्लस M2 V2 मुरासे में बस इसमें एक चीज़ से ख्याल लखेगा यहाँ पर दो bodies है एक कमास M1 है एक कमास M2 है एक कमास M1 है एक कमास M2 है U1 और U2 initial speed है बस यह जहन में कुसा लिजेगा यू और U2 initial speed है इनीशल लगा मतलब शुरू में और V1 और V2 क्या है पाइनल स्पीड है बाद बादी यानी जो शुरू में होगी वो U1 U2 होगी और जो बाद में वो V1 V2 होगी ठीक है आप कहेंगा हासर आगे बढ़ जाए M1 U1 प्लस M2 U2 is equal to M1 V1 प्लस M2 V2 तीसरे नंबर पे अब एहम तरीम पॉइंट याद रिखेगा इंपल्स का मत्लब होता है इंपल्स वाला कोशन पर mogę में यरि पहला भखे इस वीडियो में वह स्क्लास में करने होगा है मदलfriends का मतलब हो टॉन होग चेंज ऊप Bem बस्यों में जहिए खुशा लें Fine मैं बोलू तो इसका मतलब आपको change of momentum निकालना है यानि डेल्टा पे निकालना है अच्छा आपके पास अब करते हैं numerical करते हैं यह तीन formulas मेरे हिसाब से हैं जिनके मताबिक आपके पास ज्यादा तर यानि 90% numerical momentum के clear होंगे सबसे पहले आप जरह आएं शीट पर देखें वर्ट एक्जांपल नबर 3.2 आ होकी पुक विद्धा मास ओफ 0.2 गेजी इस लाइडिंग मिलके है नमेकल ताम अच्छे को मिलके है नमेकल पेज नमबर जो मेरी नमेकल शीट है उसका नमेकल नमबर 5 पेज नमबर 5 मोमेंटम है इंपल्स का टॉबिक है पेज नमबर 5 वर्ट एक्जांपल 3.2 के ते होकी पुक विद्धा बास ओफ 0.2 केजी मेरा पेटा मैं अगर यह हम वर्ट एक्जांपल 3.2 से स्टार्ट कर रहें और पहला नमेकल बारल वर्ट एक्जांपल का है आईए देखते हैं क्या बोला है इन्होंने कहते हैं होकी पुक विद्धा बास ओफ 0.2 केजी मुझे उमीद यही है आप सब कहेंगे 0.2 कितना दिया व और आइस एड़ विलास्टी ओप 10 मीटर पर सेकंड जो विलास्टी गिवेन है वो 10 मीटर पर सेकंड गिवेन है मुझे लगता है यहाँ तो कोई प्रॉब्लम होगी आपनों को आगे बढ़ जाओं कहते हैं अब देखें हुआ क्या है यह इनिशल विलास्टी अभी कल वाला नमेकल इसके अंदर कॉंसेट यूज़ होगा और यह आपके बाद स्पाइनल विलास्टी अब जाद देखो क्या है रहे है इक कोलाइट्स विलास्टी और बाउस्टी ओफ एट मीटर पर सेकंड गलती बता दू क्या किये है विलकुल सही माइनस लगे जो चीक जी बाउस्टी डिरेक्शन है यह थे कोलिजन लास्ट फॉर 0.1 सेकंड बहुत बड़ा यह वा कि भई 0.1 सेकंड तक तो यह क्या कि मैंने आपको ताइम गिवन है याद तो प्रॉब्लम तो नहीं है मेरे Das. अब आगचेंज इस सवाल के अंदर अत्याई को फोलबं नहीं ऐली डेगा यह थे क्या है, पर आपको तरह जो क्लस्ट आइन सी की क्या होता है ट्श्री दो क्वसिन-चेंजेंफ मोमेंटन धक ? इसमें दोनों को answer same ही आना है आप वो पहले वो कहने हैं पहले क्या निकालो change of momentum और फिर impulse निकालो impulse को represent j से करते है तो आपके पास दो चीज़े निकालनी है एक आपको impulse निकालने और एक change of momentum निकालना है आपस की बात बता हूँ यही तो बोला है वो तो मैंने impulse बताया कि change of momentum के बराबर होता है यह थो impulse की representation है ना कि j से represent करते हैं जैसे momentum को p से represent करते हैं आपके बात यह है कि हम सिफ्ट्या निकालनेंगे change of momentum भयाजी जो change of momentum आएगा वही क्या होगा impulse होगा अब change of momentum के लिए सारी करवाई होगी, आई ये solution में देखते हैं क्या करेंगे, सबसे पहले, मेरे बिटा, याद रखेगा, force is the rate of change of momentum, force rate of change of momentum के बराबर होता है, ये theory की class में proof भी वैसे करवाया गिया है, मैंने force को rate of change of momentum प्रूफ करवाया था, अगर बिल फर्स आपको नहीं clear हो रहा है, आप यहाँ से देख सकते हैं, F is equal to क्या होता है बिटा, M A, तो M VF minus V I upon क्या जाएगा, T, तो ये हमारे पास M VF minus M V I upon में क्या जाएगा, T, ये P F, ये P I, P minus P I क्या हो जाएगा, delta P हो जाएगा, तो आपके पास, या इसको इस तरह भी लेके चल सकते हो, F is equal to क् M A, तो अगले step में क्या बन जाएगा, VF minus V I upon में क्या जाएगा, T, multiply करो क्या बनेगा, M VF minus M V I, और upon में क्या जाएगा, T, मेरा पीटा, अब जरा सोच समझ के जरा step लेना, हमारे पास अगर बिलफर्स, मैं आप से कहूँ कि आप कुछी निकालो, F निकालो, कुछी निका बता, M की वैल्यू कितनी है, 0.2, और VF, भाई, VF, minus 8, very good, minus M, और V I की जगा, 10, एक मिनेट बेट और तमाहे सुन रहा हो, मैं, और T की जगा, 0.1, अब मुझे पूछ लो, भाई, क्या पूछा चाहरे है, जारी values पूट किए है, M की जगा, M की वैल्यू, VF की जगा, VF की वैल्यू, M की जगा, M की वैल्यू, V I की जगा, V I की जगा, V I की, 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 ज 36, बेटा, अब आप, मुझे एक बात बताओ, मैंने पहले फार्मर बताया था कि F is equal to क्या होता है, delta P upon T, और हमें निकालना क्या है, delta P, तो आपके पास delta P is equal to क्या हो जाएगा, F multiplied by T, F की value बताओ कितनी है, minus 36, और T की जगा, 30, 0.1, बेटा, multiply करो, minus, meter per second नहीं, kg, kg meter per second, अच्छा, ये आपके पास, बेटा, भी game खतम नहीं हुआ है, एक sentence all लिखना पड़ेगा, एक sentence all लिखना पड़ेगा, ये हमारे पास क्या है, change in momentum, मुझे एक बात बताओ, इसका मतलब, impulse, इसका मतलब क्या है बेटा, impulse, impulse यानि कि J, किसके बढ़ावा होता है, delta P, यानि वो भी कितना आ जाएगा, और ये हमारे पास, क्या है, impulse, इसका एक और method भी है, इसका एक और देख रहे तो इसको, इसका एक और method भी है, एक और तरहके कार भी है, और वो ये है कि आप simply क्या करें, delta P को PF minus PI करके solve कर लें, तो उस तरह से भी आपके पाद delta P आ जाएगा, और almost जे steps होंगे, वो same ही रहेंगे, तो दो तरहके कार बिल्कु सही है, check करो, आंसे यही है, वो minus उन्हें ने direction को consider नहीं किया, वा, यह हमारे पास पहला numerical था, आप impulse के ना, ज़रा सुन लो, मैंने अभी पूरे numerical में सिप एक ही concept दिया है, आपके impulse निकालने के लिए आपको change of momentum के लिए struggle कर ड़ी है, impulse निकालने के लिए आपको क्या कर ड़ी है, change of momentum के लिए struggle, इस सवाल को जल्दी से write down करो तमाँ बच्चे, तुम्हें कर शीट दीती न मैंने, कहां क्यों बच्चे, अच्चा, अब आप तमाम बच्चों को मैं पहले ही वाला सवाल write down कर लो बेटा, अगर कोई बच्चा बुक वाले method से कर रहा है, जिसमें PF-PI किया, अपना delta P0 to PF-PI से करके दिया वाई, तो भी सही है, कोई फर्च नहीं पड़ता दो मैं से, बेटा, जरा सामने देखो, मुझे एक बात बताओ, मैं अगर आप से कहूं, कि जो impulse है, बेटा, फोकस ही तर कीजिए का तवाम बच्चे, impulse है, यानि कि जो J है, वो, मैंने क्या पढ़ा है, change of momentum के बराबर है, यानि delta P के बराबर है, change of momentum किसके बराबर होगा, Px-PI, इदर फोकस कीजिए कि आप साम बच्चे, Px-PI, इसका, इदर देखें, इसका मतलब चाहुआ, इसका मतलब यह हुआ कि, J क्या है, बाई इदर फोकस कर लो, जो आरबर होगा, इदर दो, J क्या है, pulse, P, Pf क्या है, final momentum, Pf क्या है, और, तो कितनी चीज़ों है, तीन, इन में से दो दे दे, तीसरा निकालने, बोले निकाल लोगे, मैं आप के हमाले कर रहा हूँ, इस momentum को पहले try करो, दो मिनिट के बाद मा खुद करवा दो, तवाम बच्चे पहले खुद से try कर ले, start, किसी तरी के सोगा बिल्कुल, 150, बेटा, वो नामाखूल और बेकार तरीम बच्चे, जिन से यह वाला नुमेकल भी नहीं हुआ, उस सामदे देखे, इन अब्जेक्ट देखे, इन इनिशल मोमेंटम, इनिशल मोमेंटम, 50 केजी मीटर पर सेकेंड, भाईयों क्या गिवन है, ती आई, जो आप बात ही नहीं करो भई, सामने देखो, मैं अपनी आउकार पे नहीं आना चाहरा, रिकॉर्डिंग हो रही है, लेकिन इज़त के सा आज जो है न, कोईट में बोलनो, सामने देखो, ठीक है, ऐसा ना हो, कि क्लास के अंदर में, दिखो, हो गई ही, ये अप्लोड होगी वीडियो, ये वीडियो था, आज के 25 साल के बाद, 30 साल के बाद भी न, जाइस बाते मीडिया पर तो रहेंगी, वहाँ से यूटूब से क्या हुआ करते हैं, जलील हुआ करते हैं, तो ब्रैकर वाली अपनी इजट, अपनी हाथों में रख, 50, kg meter per second, अच्छा, impulse, मेरा आज बताओ, impulse, यानि हंडेट, ये क्या दिया वाद, जे, कितना दिया हुआ है, ये बहुत ही मुश्किल सबाए, पी-एफ निकालना है, solution, impulse क हंडेट, पी-एफ, पी-एफ निकालना है, पी-एफ ये क्या है, बेटा, हंडेट प्लेस 50 is equal to पी-एफ, वल्याज आपको जो पी-एफ आया, वो आया, 150, जिन बच्चों का ये आया है, उन्हें मेरी तरफ से, बहुत-बहुत बदाई हूँ, ठीक है, और second ये, कि आपके पास, अगर ये निकाल आप कर चुके है, अच्छा, एक बात दो, सामने, impulse के अभी तक दू निकालना है, impulse निकालना के लिए क्या निकाल रहा हूँ, डेल्टा-पी, अब मैं आपके सामने एक और निकाल निकाल अगर कोई करने में काम्याब होगा, इस क्लास के अंदर से, तो बॉइस में मुझे एक किवर्प कर भरूस है, और गर्ज में किसी पर भी नहीं है, गर्ज का किसी पर भी नहीं है, मैं के बादे रहा हूँ, और रहा हूँ, चलो भए, ठीक है, बच्चों में दिल पर ले लिए, मेरा बेटा, आप लोगों के करने का वक्ष खतम होता है, और मेरे कराने का स्पर्फ इस्टार होता है, यह साइन मैंकला से इंपल्स से रेलेटेड है, और इंपल्स के बाद भी मोमेंटर इस्टार्ट होगा, दोडों टॉपिक एक दूसर जैसे ही है, कहते हैं, a golf exerts an average force of 800 newton, मेटा, तूस जो है, वो है 800 newton, और a golf ball 0.02 second, हाँ, यह बिल्कुल time given है, time given है, कह रही है, find if initial velocity of ball is, if initial velocity of ball is 40 meter per second, यह कह है, and its final velocity is, final velocity is 16, what is impulse, बेटा, यह सवाल impulse के ना भी तक मैंने देखो, मैं भी न यह वाले recording करने की वज़य भी यही है, आपको पता है, book new है, पुरानी जो book थी उसके तो सारी recording में पास थी मोज़ू, और मैं खुझ भी पहली दफ़ा ही करवा रहा हूँ, और चीज यह कि जब numerical आ रहा है ना, तो करवाते भी solution को देखे न, idea हो जाता है कि numerical important है या नहीं है, जैसे अभी यह वाले numerical गुज़रा न, मेरे इसाब से यह numerical अगर आएगा न, तो MCQ दुमाएगा, यानि मेरे इसाब से इसकी अउकात, MCQ की है, क्योंकि जब concept बन गया तो यह सिर्फ माइनस करना आजाएगा, उससे पहले वाले numerical भी इतना important नहीं का, यह वाले numerical छोड़ा से technical numerical है, तो अगर impulse की numerical में इसको नुमाएगल आया, तो इस पे important लगा लो यह वाला आ सकता है, confirm मतलब extreme important नहीं बोल रहा मैं, लेकिन impulse की टॉपिक के important numerical है, अच्छा आप बिड़ा focus इदर कीजे, अब हमारे पास यह जो numerical है, इस numerical को कराने से पहले मैं दो-तीन बाते ज़रा side में explain करना चाहता हूँ, मुझे एक बात बता हूँ, वो निकालने क्या बोल रहे है, impulse निकालने बोल रहे हैं, सबसे पहले सबसे एहम point clear करता हूँ, impulse निकालने के दो रास्ते, एक रास्ता आप डेल्टा-P, PF-PI कर दो, तो फार्मला लग जाएगा, MVF-MVI, मुझे पता है, डेल्टा-P आपके पास impulse होता है न, अब इसको फोकस करो जो मैं point explain कर रहा हूँ, impulse, यह मैं आपको ट्रेक्ट बता रहा हूँ कि किस तरह से न, डेल्टा के according, आप प्रॉब्लम से बाहर आते हूँ, प्रॉब्ला को आपको याद है, एक यह वाला फार्मला है, आप एक बात बता हूँ, VF पता है अपपर, checkled, VIV भी पता है, हस रहे हैं किसको लेके, मास, अगर मास मुझे पता होता है न भाई, अगर मुझे मास पता होता हूँ, अगर दो मिनट का दो मैंगे लिए, मैं वैल्यू पुट करता हूँ, और मैं डेल्टा पी निकाल दे, लेकिन मास नहीं पता, तो अब मास अगर नहीं पता हूँ, अब उनने कोई ना कोई चीज तो दी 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 है, पूरा फोकस सामने कीज़ेगा, एक इस इगल टो क्या होजा है, डेल्टा पी अपॉन T, यह नुमारिकल काफ़ी लंबा हो जाएगा, अब एक इस इगल टो डेल्टा पी अपॉन T, तो इसका मतलब एक इस इगल टू, डेल्टा पी, म्वी एफ, सॉरी, म् वी एप माइनस वी आई अपॉन मी क्या जाएगा ती पीटा सामने देख लो दो मिनेट में फिर करते रहना बैठके एम आगी है यहां पर डेल्टा पी की जागा और यह आगी है एम वी एप माइनस एम वी आपॉन टी मेरा पेटा अब मुझे एक बात बताओ एम बी गिवए न है और टी गिवए निकाल सकते हो तो यहनि करनािफर को ऑपर वाला एम की जर्णा एम teknाप लेन के यहां अ फोन एकृट म साल्व καह दरा दूगा पूर माइनस एक करना सब्सक्राइब ago upon t और f की value solve करके क्या निकालो m आ गिया यह जो value multiply कर यहाँ के क्या करेगी divide m आ जाएगा जब m आ जाएगा उसके बाद clear हो गया अब ज़रा आईए values put करवाईए f की जगा बता हो क्या आएगा 800 m की जगा vf की जगा बता हो क्या आएगा vf 60 very good minus 40 0.02 बिल्कु सही है बिड़ा अब आप क्या करें आप simple सा काम करें और वो यह करें पहले तो 60 minus 40 करो 0.02 से divide करो यह कितना आ रहे यह ना अच्छा अब divide कर वादू सॉल्व करो कितना रहे बन पॉइंट मेरे बिटा यह हमने चाने कर लिया बास अभी मसला हल नहीं हुआ है अब हम एक बनेटबूजी आप सॉल्यूशन को एक अम्रीड कर दे अब हम impulse यह जो के चेंज इन मोमेंटम के बराबर होता है यानि के पी एफ माइनस पी आई यानि के एम बी एफ माइनस एम बी आई के बराब होता है अब हम values put करो एम की जगा क्या जाएगा और बी एफ की जगा 60 फिर एम बी आई एम की जगा 1.25 और यहाँ पर क्या जाएगा 40 अब पेटा जल्दी से 1.25 को 60 से मल्टिप्लाई करो यह 0. एफ हंड़ी दिवाइट पर थाउजन यार उमर भाई गज़ाट दाया करो 0.8 अब यहां पर क्या जाएगा 0.8 और यहां पर क्या जाएगा 0.8 बेटा इसके से मल्टिप्लाई करू 0.8 मल्टिप्लाई पर 60 40 8 0.8 मल्टिप्लाई पर 40 पहले 0.8 को 60 से मल्टिप्लाई करू फिर 0.8 को 40 से माइनस अब मुझे एक बात बताओ पूरी क्लास में कोई बच्चा ऐसा है जिसका यह आंसर आ है आ सकता था तुपारह यही आया है गुड़े और इससे भी वो आपके पास जो क्या करते हैं इससे अपनिल में देख लेता हूँ आंसर यही आ रहा है न मैं कह रहा हूँ अगर यह आंसर सही आ रहे है अगर यह आंसर सही आ रहे फिर कोई से भी स्टाप लोगी है अगर यह आनसर यह आना चाहिए नहीं खाल से इनन मैं का समझ में आगी होगा अब तो हम बच्चे जल्दी से राइट डाउम करें इंपल्स का टॉपिक हमारा क्या होगी है एंड होगी है अज़ा इसी सवाल को अब सामने देखा फ़र्मा बच्चे और देखा ब्राइंड देखा क्या कुछ होता है इसी सवाल को एक और तरी कैसे पर कर सकते और लेकिन मेरी बास सुरू एक ट्रेक थी यह वाल है और वो भी बिल्कुर सही है मुझे एक बात बताओ अभी कुछ दिर पहले इस मतालिक बात हुई थी कि F is equal to डेल्टा पी अपॉन क्या होता है अगर F is equal to डेल्टा पी अपॉन टी होता है तो बताओ F की वाल्यू कितने के वेने 800 डेल्टा पी की वाल्यू कितने के वेने फाइन करनी है और टाइन की वाल्यू कितने के वेने आजसर दोनों में सेम आएगा इसको इससे मल्टिप्लाइब कर आदो लेकिन ये स्टेप्स करने के बाद एक जहन में सवाज जरू आएगा कि यहाँ पर इनिशल और फाइनल विलॉस्य और ये सारी चीज़े क्यों दीवे हैं तो दोनों ट्रेक बिल्कुल क्या हैं सही हैं दोनों मेतट बेस्ट हैं लेकिन अगर दोनों को कंप्यर करें तो मेरे इसाब से आसान स्टेप कौन से वाल है ये वाल है तो आपको अड़ो करना चाहिए यहाँ पर इनिशल वस्य और फाइनल वस्य को क्या करें इगनूर कर सकते हैं दोनों मेतट सही हैं किससे करें आपके आशा बिल्कुल सही आ रहे हैं लेकिन बेस्ट ऑप्शन यह के मेरे खाल से यह सेकंड ऑप्शन यह ज्यादा असान है अब न इसके बाद इंपल्स का एक लास्ट ऑप्शन रहे गिए और वह यह के आपना तबाम बच्चे वर्ट इग्जांपल नमबर 3.35 चलती से वर्ट इग्जांपल नमबर 3.3 पर आएं वर्ट इग्जांपल नमबर 3.3 कोजिचन दिखने में बहुत बड़ा नज़र आ रहे हैं बहुत ही आसान है इतना पर मुश्किल नहीं है आराम से कर सकते हैं जड़ा एक्जांपल नमबर 3.3 को फोकस कीज़ेगो दो मिनट के अंदर ही करवादूंगा मैं और उसके बाद फिर आप अराम से अपने टेस्स की तेजाए कीज़ेगा क्याते हैं क्यालकुलेट्टा इंपल्स अगेन इनको इंपल्स से महबबत हो गई है और यह कह रहे हैं इंपल्स निकालो क्यालकुलेट्ट इंपल्स चेंज इने अच्छे वह गलती से तो अब्जेक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् अब्जेक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् यह वाला सवाल ना, अगली class में discuss करेंगे, क्योंकि momentum से related है, impulse वाला नहीं है, यह मैं समझा था impulse वाला नुमेकल है, अगला नुमेकल यह नियुक्त वीडियो, यह जो next class होगी, उसमें discuss करेंगे, आज हमने, अब ज़रा इसको जाना wind up कर लो class को, आज हमने कौन से concept को clear किया है impulse, और मुझे लगता है कि impulse में जो तीने नुमेकल अभी पढ़ाएं, तो इतने important नुमेकल नहीं है, अगर आए तो यह MCQs में आ सकते हैं, और impulse के ज़्यादा दर MCQs आते हैं, next class में, मैं momentum को नुमेकल कराऊंगा, जो मेरे रिसाब से हद से ज़्यादा important होगा, अलाह आपस मतलता है कि यह cách यह सहा सब्सक्राओा हुआ है उपस्क्राओ करे टकार क्या है च मतलता है कि नहीं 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 है कि यह कूए मारे टलता है, घजले एंग झेर में पिते हैं, टकैसा हैा 5-7 है